नमस्कार दोस्तों, मैं दीपा हाजिर हूँ और एक वीडियो के साथ। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ मई के महीने में कौन कौन से प्लांट्स की cutting आप लगा सकते हो। इतनी गर्मी में भी ये सारे पौधे की cutting जो है वो लग जाएगी। आज जो पौधे मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ तो चलिए दिखाते हैं कि कौन कौन से प्लांट्स हैं जिनकी cutting इस समय पर तेज़ गर्मी में भी आप लगा सकते हो। तो पहला जो पौधा है वो है फिलोडेंड्रोन की। फिलोडेंड्रोन की बहुत सारी वैरायटियाँ है। ये जो वैरायटी आप देख रहे हो ये है फिलोडेंड्रोन ब्राज़ील और ये है जनाडो। और इसी तरीके के दोस्तों फिलोडेंड्रोन की बहुत सारी वैरायटियाँ दिख जाती है। हर एक वैरायटियों के जो cutting है इस समय पर आप लगा सकते हो। और फिलोडेंड्रोन की cutting जो है इजीली लग जाते हैं। आप मिट्टी पर भी इसी तरीके से लगा सकते हो या फिर दोस्तों इनकी जो cutting है इसको आप पानी पर भी लगा सकते हो। और इनकी cutting 100 परसेंट लगने का कारण ये है कि इनके जो है मनी प्लांट के जैसे ही एरियल रूट होते हैं, हर एक नोड एरिया पर एरियल रूट होते हैं, उसी के कारण से ही फिलोडेंड्रोन की cutting को आप साल में किसी भी टाइम लगा सकते हो। उसके बाद दोस्तों song of India, song of India की cutting भी आप लगा सकते हो। इसी पौधे की cutting मैंने लगाई थी, वो भी चल गए। उसके बाद है दोस्तों ड्रेसिना, ड्रेसिना की भी बहुत सारी वैरायटियाँ है। ये देखिए ये भी ड्रेसिना है, तो इनकी cutting भी इस समय पर आप लगा सकते हो। ये देखिए दो cutting मैंने लगाई थी और बहुत अच्छे से चल भी रहे हैं, तो ड्रेसिना की cutting भी इस समय पर आप लगा सकते हो। उसके बाद ये देखिए ये है अरालिया, डिनर प्लेट अरालिया, इसकी cutting भी मैंने लगाई थी, ये भी अच्छी तरीके से लग चुके हैं। तो मई के महीने में अगर आपको इसकी cutting मिलते हैं तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा, cutting लग जाएगी। उसके बाद है दोस्तों हमारे सिंगोनियम, सिंगोनियम की भी बहुत सारी वैरायटियाँ हैं। इस समय आप सिंगोनियम की cutting भी लगा सकते हो और इनको आप पानी पर भी लगा सकते हो, पानी पर भी ग्रो हो जाते हैं। उसके बाद ये है जिगजैग प्लांट, ये हैंगिंग बास्केट के अंदर लगाने वाली वैरायटी है और ये एक आता है इसी तरीके की। ये देखिए ये वेरीगेटेड है और एक होते हैं जो ग्रीन कलर में आपको मिल जाएंगे। इन पौधों की cutting भी इस समय पर आप लगा सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो हमारे कोलियस के पौधे हैं इनकी cutting भी मई के महीने में गर्मी में आप लगा सकते हो, ये भी लग जाते हैं। उसके बाद ये है sweet potato vine, sweet potato vine की cutting भी इस समय पर आप लगा सकते हो। ये देखिए कुछ cutting मैंने यह पानी पर रख दिए थे तो कितनी अच्छी तरीके से रूट्स निकल आए। तो इनकी cutting इस समय पर आप पानी पर भी इस तरीके से लगा सकते हो, फिर मिट्टी पर आप लगा दोगे और चाहो तो आप डायरेक्ट जो रिवर सैंड होते हैं उसके अंदर आप cutting को लगा सकते हो। रिवर सैंड के अंदर अगर आप कोई भी cutting लगाते हो दोस्तों, cutting जो है इजीली लग जाते हैं। उसके बाद ये है पर्पल हार्ट, पर्पल हार्ट की cutting भी इस समय पर आप लगा सकते हो। ये है baby sun roses, baby sun roses की cutting भी आप इस समय पर लगा सकते हो, बहुत हार्डी है, बहुत जल्दी से लग जाते हैं। और दोस्तों ये है टेंगल हार्ट प्लांट, इसकी cutting भी आप लगा सकते हो। ये देखिए हैंगिंग बास्केट के अंदर लगाने के लिए बेहद खूबसूरत पौधा है। इसकी cutting भी इस समय पर बहुत आसानी से लग जाएगी। और उसके बाद ये है रियो, रियो ये वेरीगेटेड है और ये देखिए ये जो है सिर्फ एक ही कलर में आते हैं। इनकी cutting भी इस समय पर आप लगा सकते हो। उसके बाद दोस्तों आप लगा सकते हो जेड प्लांट की cutting. इस समय पर जेड प्लांट की cutting भी लग जाएगी। और ये है चेन प्लांट, इनकी cutting भी इस समय पर बहुत आसानी से लग जाती है और इनके छोटे-छोटे जो बेबीज़ है वो निकल के आते हैं, वो भी इस समय पर आप लगा सकते हो। और ये है हमारी मनी प्लांट। मनी प्लांट की जितने भी वैरायटी है उन सभी को इस समय पर आप लगा सकते हो। पानी पर भी ग्रो कर सकते हो या फिर जो रिवर सैंड होते हैं उसके अंदर भी लगा सकते हो। और ये है वंडरिंग जियो, जियो के दो वैरायटी है, यहाँ पर आप देख सकते हो। इनके कुछ cutting मैंने पानी पर रख दिए थे तो वहाँ पर ही रूट्स निकल के आए हैं, तो इनको भी आप लगा सकते हो। और ये है डॉलर प्लांट। देखिए ये ऐसा एक पौधा है जिसको आप बिना होल किए पॉट पर भी लगा सकते हो। इस पॉट के अंदर देखिए कोई होल नहीं है, लेकिन पौधे बहुत आराम से चलते हैं। इनकी cutting भी इस समय पर आप लगा सकते हो और ये पानी पर भी बहुत अच्छे तरीके से चलते हैं। उसके बाद दोस्तों ये है पेपरोमिया या फिर मिनी रबर प्लांट भी कहा जाता है। इसकी cutting भी इस समय पर आप लगा सकते हो। और ये है अल्टरनेंथ्रा, दिखने में अभी अच्छी नहीं लग रहे हैं क्योंकि पौधे जो है वो ख़राब हो रहे हैं। इसकी cutting बहुत इजीली लग जाते हैं। अभी मैं इसकी cutting लगा दूंगी। हैंगिंग बास्केट के अंदर अगर आप इस पौधे को लगाते हो तो दिखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं। उसके बाद दोस्तों ये है पेंडानस। पेंडानस को भी आप लगा सकते हो। जो छोटे-छोटे बेबी साइड पर दिख रहे हैं उनको अलग-अलग करके आप इस समय पर लगा सकते हो। उसके बाद है टर्टल वाइन। टर्टल वाइन की cutting भी इस समय पर आप लगा सकते हो। और ये है कलंकुई। कलंकुई की एक वैरायटी है, बहुत हार्डी होते हैं ये पौधा, तो इसकी cutting भी इस समय पर आप लगा सकते हो। और फूलों वाले पौधे में दोस्तों आप जो मॉस रोज आते हैं, पोर्चुलिका या फिर पर्सलेन, इन सभी की cutting आप इस समय पर आसानी से लगा सकते हो। जितनी गर्मी होती है उतनी ही इनकी जो cutting है वो लग जाते हैं। इसके अलावा जो कनेर है, कनेर की भी cutting इस समय पर आप लगा सकते हो। कनेर की cutting को आप पानी पर भी लगा के देख सकते हो, पानी पर भी रूट्स आ जाते हैं। उसके अलावा इस समय पर आप नाग चंपा की cutting को ग्रो कर सकते हो और जो प्लूमेरिया होते हैं उसकी cutting भी इस समय पर आप ग्रो कर सकते हो। और दोस्तों ये है यूफोर्बिया मिली, इसकी भी cutting इस समय पर आप लगा सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने शेयर किए हैं मेरे गार्डन के बहुत सारे पौधे जिनकी cutting इस समय पर आप लगा सकते हो। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं और एक वीडियो पर और एक नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।